हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं बिहार अनुदेशक भर्ती 2024 को लेकर बड़ी खबर है। और आपको जैसा कि पता था, ये वैकेंसी बिहार अनुदेशक भर्ती जो था वो 2023 में आया हुआ था और उसका एग्जाम सितंबर माह से लेकर जनवरी 2024 तक चला है और जनवरी में ही इसका फाइनल आंसर की भी आ गया था। आंसर की लड़के मिला लिए थे, उसके लिए फिर अपना क्वेश्चन का ऑब्जेक्शन भी दायर कर दिए थे। फिर फाइनली ये बिहार अनुदेशक भर्ती पटना हाई कोर्ट में चला गया। अभी कुछ दिन पहले बिहार अनुदेशक भर्ती को लेकर पटना हाई कोर्ट से रिलीज किया गया है, यानी कि सभी जितने भी केसेस हुए थे वो सभी को रिजेक्ट कर दिया गया और फाइनली अब इंतजार Score Card और Result का है। तो लड़के अक्रोश हैं, इतने दिन हो गया अभी तक Result जारी नहीं किया। उसके लिए क्या है लेटेस्ट न्यूज, वीडियो को अंत तक हम लोग देखेंगे, तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। और आपको पता है कि बिहार अनुदेशक भर्ती या अन्य स्टेट की अनुदेशक भर्ती से रिलेटेड मैं यहाँ पे पोस्ट डालता रहता हूँ। कोई भी गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब की इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम चैनल में मिलता रहता है। यदि आपने Success Career टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। साथ में व्हाट्सअप चैनल का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, व्हाट्सअप भी ज्वाइन हो जाएगा कि बिहार अनुदेशक भर्ती या अदर स्टेट के अनुदेशक भर्ती की डायरेक्ट नोटिफिकेशन आप पे मिलती रहेगी। और जो भी छात्र राजस्थान अनुदेशक भर्ती या अन्य स्टेट की अनुदेशक भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं वो Success Career मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी लेटेस्ट में एग्जाम राजस्थान जूनियर इंस्ट्रक्टर का लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे fitter, electrician, welder, MMB, diesel mechanic का यहाँ पे आप लोग को master test series, test series और स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। यदि आप फॉर्म भरे हुए हैं तो इसे आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो देखिए, बिहार अनुदेशक भर्ती को लेकर लेटेस्ट खबर क्या है, आज है एक जून और एक जून 2024 को दैनिक भास्कर में बिहार पटना की तरफ से ये निकल कर आया है अखबार में। प्रशिक्षित अनुदेशक अभ्यर्थी संघ Result जारी नहीं होने पर करेगा आंदोलन, छात्र आंदोलन करने के लिए तैयार है। और एक डेट दे दिया गया है कि इस डेट को अगर Result और Score Card नहीं आया तो छात्र आंदोलन कर सकते हैं। तो देखिए क्या है वो आप लोग यहाँ पे गौर से पढ़ेंगे। देखिए पटना न्यूज़पेपर में ये निकल कर आया है कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग यानी कि Btsc की ओर से सितंबर 2023 से जनवरी 2024 तक ऑनलाइन परीक्षा ली गई थी। इसका Result जारी नहीं हो रहा है, जबकि परीक्षा का आंसर की और आपत्ति दर्ज कराने का कार्य जनवरी में ही पूरा हो गया था। बिहार राज्य CITS CTI प्रशिक्षित अनुदेशक अभ्यर्थी संघ के प्रदेश प्रदेश अध्यक्ष दिलीप कुमार यादव ने बताया कि आयोग और विभाग बहाना बना रहे हैं। बिहार तकनीकी सेवा आयोग एक स्वतंत्र संस्था है, उसे अपने मूल्यों का समझना चाहिए। अगर तकनीकी सेवा आयोग 4 जून तक Score Card जारी नहीं करता है तो आंदोलन करने को हम सभी बाध्य होंगे। आंदोलन करने का निर्णय 25 मई को कोर कमेटी की बैठक में की गई, ठीक है। यानी कि 25 मई की बैठक हुई थी, उसमें ये बोला गया कि अगर 4 जून तक Score Card Btsc जारी नहीं करता है तो हम लोग आंदोलन करने के लिए बाध्य हो जाएंगे, ऐसा प्रदेश अध्यक्ष जो कि CITS संघ के दिलीप कुमार कह रहे हैं, ठीक है। तो ये नोटिस था, लेटेस्ट खबर थी। अब देखिए, बिहार जो बिहार अनुदेशक भर्ती था ये पटना हाई कोर्ट में गया था। अब पटना हाई कोर्ट से भी ये क्लियर हो गया है, सारी जितने भी केसेस थे रद्द कर दिए गए, खारिज कर दिए गए। तो अब तो Btsc बिल्कुल पूरी तरह से स्वतंत्र है कि वो भर्ती प्रक्रिया को, क्योंकि पटना हाई कोर्ट ने भी कह दिया कि ये सभी केसेस को खारिज करके Btsc आयोग और राज्य सरकार इसे जितना जल्द करवाने की पूरी स्वतंत्र है। तो ये अभी भी डिले कर रहे हैं। आपकी क्या राय है, अपना मत कमेंट बॉक्स में पूछेगा। और बिहार से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन के लिए यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, उसे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको तुरंत खबर मिलती रहेगी, ठीक है। किसी तरह की क्वेरी होगी तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।